हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगी कि आप money plant Ki cutting kaise lagaye. तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने ये कुछ ब्रांच लिए हैं कि हर एक cutting में हमारा कम से कम एक या दो नोड हो, ठीक है। money plant तो हर घर में होता है, आप कहीं से भी इसकी ब्रांच लाइए और cutting करके आप इसको लगा लीजिए। यहाँ पे हमारा cutting हो गया है। अब हम इसकी मिट्टी तैयार करते हैं। यहाँ पे मैंने ये सैंड लिया है और मिट्टी, इस मिट्टी में पहले से ही मैंने कंपोस्ट मिला लिया है। अब इसे हम किसी छोटे पॉट में लगाएंगे जिसमें होल हो, ठीक है। आपका, आपके पास कोई भी छोटा पॉट हो, डिस्पोज़ल हो, किसी भी चीज़ में आप लगा लीजिए, मगर याद रखिएगा कि हमेशा cutting को आप किसी छोटे पॉट में ही लगाइएगा। छोटे पॉट में cutting बहुत अच्छा चलता है, ठीक है। आप जब लगाइएगा तो कम से कम मिट्टी में एक नोड अंदर होना चाहिए, ठीक है। इस तरीके से हम अपनी सारी cutting को लगा लेंगे और हल्के से दबा देंगे। अब हमें छोटे-छोटे जो cutting है इसको भी लगाएंगे, इसके सारे लीव्स कट कर देंगे। फ्रेंड्स, money plant Ki cutting आप थोड़ा छोटा थोड़ा बड़ा किसी भी टाइप का लगा सकते हैं, मगर बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं लगाइएगा, ठीक है। अब हम इसको भी लगाएंगे। इसकी cutting बहुत आराम से चल जाती है। आप इसको बस यही ध्यान रखिएगा कि लगाने के बाद मतलब शेड में रखना है। थोड़ा सा टैप कर लीजिएगा ताकि इसमें एयर न रहे। जब हमारी cutting लग जाए, लगने के बाद हम इसे अच्छी तरीके से ऐसे प्रेस करके दबा के, ये यहाँ पे हमारी cutting लग के रेडी हो गया। अब इसमें हम भरपूर पानी दे देंगे। जब आप फर्स्ट टाइम पानी दीजिएगा तो इतना पानी डालिएगा कि ये नीचे तक मिट्टी पूरी गीली हो जाए। आप डेली ज़्यादा ज़्यादा पानी नहीं दीजिएगा, ठीक है। जब देखिएगा कि ये थोड़ा ड्राई हो गया है तभी इसको पानी दीजिएगा, ठीक है। डेली पानी देंगे तो इसकी cutting गल जाएगी। इस cutting को लगाए हुए डेढ़ महीने हो गए। यह बहुत ही अच्छे से ग्रो किया है। इस cutting को मुझे जब ज़रूरत होगा तो मैं रिपॉट कर लूँगी। फ्रेंड्स, यह वीडियो आपको अगर हेल्पफुल लगा होगा तो एक लाइक कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।